अस्सलाम वालेकुम everybody, welcome back to my channel. मेरा नाम है Rehan and today we are here with a new video. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे important RIVERS OF INDIA exam oriented question से, और इसको मैंने लाया एमसीक्यू के फॉर्मेट में। यहाँ पे मैंने क्वेश्चन लिखा है, साथ में उसका आंसर भी दिया है एंड एट द एंड मैंने उसकी एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश की। आप यहाँ पे देख सकते हैं उसकी पूरी एक्सप्लेनेशन मैंने दे रखी है यहाँ पे, ठीक है ना। टोटल थर्टी क्वेश्चन है, हम इनको एक जल्दी से पढ़ लेंगे। ये आपके एक किस्म का रिवीजन है क्योंकि ऑलरेडी आपने रिवर्स पढ़ के रखे हैं, क्योंकि ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि यूपीएससी से लेकर फोर्थ क्लास के एग्जाम तक रिवर्स से क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है ना। तो बगैर टाइम ज़ाया किए हुए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको ज़रूर कहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। The point of confluence of river Alaknanda and Mandakini, उस पॉइंट को क्या कहते हैं जहाँ पे अलकनंदा एंड मंदाकिनी मीट करती हैं, उसको क्या कहते हैं? हमारे पास ऑप्शन है देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग, कृष्ण प्रयाग एंड विष्णु प्रयाग, कर्ण प्रयाग एंड विष्णु प्रयाग। आप देख सकते हैं तो इसका राइट आंसर आ जाएगा रुद्रप्रयाग। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे आंसर मार्क भी करके रखा है। बाकी प्रयाग को पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं यहाँ पे। देवप्रयाग वो कहाँ पे, किस रिवर का कॉन्फ्लुएंस पॉइंट है? भागीरथी एंड अलकनंदा, याद रखना भागीरथी एंड अलकनंदा का जो कॉन्फ्लुएंस पॉइंट उसे कहते हैं देवप्रयाग। उसके बाद अगर हम देखें तो कर्ण प्रयाग कहाँ पे मिलता है? पिंदौर एंड अलकनंदी। पिंदौर रिवर और अलकनंदी जहाँ पे मिलते हैं उसे कहते हैं कर्ण प्रयाग। और लास्ट का आपको याद रखना है वो है धौली गंगा एंड अलकनंदा, जहाँ पे ये दोनों मीट करते हैं उसको कहते हैं हम विष्णु प्रयाग, ठीक है ना। ये आपको याद रहे, ये प्रयाग आपको किसी बात पे याद करने से क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम्स में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which of the following do not fall into Arabian Sea. आपको बताना है कि कौन सा रिवर यहाँ पे अरेबियन सी पे फॉल नहीं करता। यहाँ पे बताना है मतलब कौन सा रिवर है जिसकी ईस्ट फ्लोइंग डायरेक्शन है। तो ऑप्शन हमारे पास नर्मदा, साबरमती, माही एंड कृष्णा। तो राइट आंसर आ जाएगा एज एक्सपेक्टेड, इसका आंसर डी आ जाएगा, राइट आंसर कृष्णा। अगर हम देखें तो कृष्णा रिवर ओरिजिनेट करता है फ्रॉम महाबलेश्वर महाराष्ट्र से एंड ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, ठीक है ना। थ्रू महाराष्ट्र से फ्लो के जाता है कर्नाटका, देन आंध्र प्रदेश और फाइनली ड्रेन करता है बे ऑफ द बंगाल में। Nagarjuna Sagar dam and Almatti dam जो है वो इस पर क्या करती हैं, वो इस पर बनाई गई हैं, कंस्ट्रक्ट की गई हैं, ठीक है ना। आप यहाँ पे इसकी लोकेशन भी देख सकते हैं कृष्णा की, यहाँ से ये ओरिजिनेट हो गया, फाइनली कहाँ पर ड्रेन करता है बे ऑफ द बंगाल में, ठीक है ना। मैंने साथ में आपके लिए मैप भी रखे हैं, आप मैप को भी फोकस कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा, which of the following is left bank tributary of Mahanadi river. तो आपको बताना है कि महानदी रिवर की लेफ्ट बैंक ट्राइब्यूटरी कौन सी है? जोंक, ओंग, तेल एंड हाटियो। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी हाटियो, ठीक है ना। अगर हम देखें तो Jonk, Ong are the right tributaries of Mahanadi. उसके बाद देखिए Mahanadi river originate from Raipur Chhattisgarh and fall into the Bay of Bengal. ये आपको बताना है कि ये बे ऑफ द बंगाल में फॉल करता है। अब मैप में भी देख सकते हैं इसको। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number four, Dhanbad is a coal capital of India which is situated along which river. तो धनबाद में इसकी अगर आप लोकेशन बता दूं तो ये एक छोटा नागपुर प्लेटो के अंदर है। छोटा नागपुर प्लेटो हमारे पास ऐसा प्लेटो है जहाँ पे बहुत ज़्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं। तो आपको बताना है कि ये किस रिवर के साइड में सिचुएटेड है, ठीक है ना। तो ऑप्शन आपके पास आपके पास Hooghly river, Damodar river, Mahanadi river and Hasdeo river. तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी दामोदर रिवर, ठीक है ना। आगे चलते आंसर देखते हैं। Damodar river is a river flowing across the Indian state of Jharkhand and West Bengal. आपको ये याद रखना है, ये Indian state of Jharkhand and West Bengal से होकर ये बहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which is the major river of Madhya Pradesh. आपको बताना है कि मध्य प्रदेश का मेजर रिवर कौन सा है। ऑप्शन है कृष्णा, गोदावरी, नर्मदा एंड कावेरी। तो आपके पास दो से तीन सेकंड है, जल्दी से आंसर बताएं इसका। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा नर्मदा रिवर, ठीक है ना। इसको आल्सो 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 कहते हैं मध्य प्रदेश की लाइफ लाइन या blood line. Narmada river originate from Amarkantak plateau Madhya Pradesh के अंदर, और ये फ्लो करता है मध्य प्रदेश से, महाराष्ट्र से, गुजरात से और फाइनली ड्रेन करता है अरेबियन सी के अंदर। ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which of the following is a train trans Himalayan river. आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पे ट्रांस हिमालयन रिवर है, मतलब वो रिवर जो हिमालय का पार्ट नहीं है बल्कि ट्रांस हिमालय का पार्ट है, मतलब काराकोरम रेंज से निकलता है, ठीक है ना। आपके पास है गंगा, यमुना, सतलुज एंड रवि। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा हमारे पास सतलुज रिवर। ये कहाँ से निकलता है? ट्रांस हिमालय से निकलता है। और अगर बाकी तीन मेजर रिवर देखें जो ट्रांस हिमालय से निकलते हैं वो है इंडस, ब्रह्मपुत्रा एंड सतलुज, ठीक है ना। ये तीन रिवर्स हैं जो कहाँ से निकलते हैं? ट्रांस हिमालय से निकलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लें आप। Which of the following is not a tributary of Ganga. आपको बताना है कि गंगा की कौन सी ट्राइब्यूटरी नहीं है। सोन, गोमती, इंद्रावती एंड यमुना। तो राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी इंद्रावती। ये किसकी ट्राइब्यूटरी है? इंद्रावती असल में ट्राइब्यूटरी है गोदावरी रिवर की। गोदावरी अगर गोमती देखें तो वो लेफ्ट बैंक ट्राइब्यूटरी है गंगा की, एंड सॉरी यहाँ पे गंगा की। एंड अगर हम सोन एंड यमुना देखें तो राइट बैंक ट्राइब्यूटरी है किसकी? गंगा की। यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। The largest delta in the world is, दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा रिवर बनाता है या क्या नाम है उसका? Amazon basin, Sundarban delta, Greenland and Ganga basin. तो इसका जल्दी से आंसर दें। तो राइट आंसर हमारे पास है सुंदरबन डेल्टा जो गंगा रिवर बनाता है, ठीक है ना। Formed by Ganga river, Brahmaputra and Meghna river in the Bay of Bengal. ये भी याद रखना, named after the name Sundari tree found there and Bangladesh as well as in West Bengal. ये बात आप याद रखेंगे, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ जाते हैं। Which river is also known as Dakshin Ganga. किस रिवर को दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। इसको बोलते हैं गॉड ऑफ साउथ। तो ये है गोदावरी, ठीक है ना। गोदावरी यहाँ से ओरिजिनेट होती है, फाइनली फ्लो के कहाँ पे चली जाती है, ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन करती है, ठीक है ना। गोदावरी के अगर देखें, being the largest peninsular river of India originate from Trimbakeshwar Nashik Maharashtra से, तो ये क्या होती है? ओरिजिनेट होती है, ठीक है ना। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप पहले पढ़ लें।
Which two rivers originate at Amarkantak plateau? आपको बताना है कि अमरकंटक प्लेटो से कौन से दो रिवर ओरिजिनेट होते हैं। आपके पास ऑप्शन है तापी, नर्मदा, नर्मदा सोन, सोन बेटवा, चंबल एंड बेटवा। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा option B, Narmada and Son. Narmada and Son कहाँ से ओरिजिनेट होते हैं? ये होते हैं अमरकंटक प्लेटो से, ठीक है ना। अगर हम तापी को देखें तो ये ओरिजिनेट होता है बैतूल से, जो मध्य प्रदेश के अंदर है। अगर हम चंबल एंड बेटवा को देखें तो ये ओरिजिनेट होते हैं विंध्यान रेंज से और ये ट्राइब्यूटरी है यमुना रिवर के। ये भी आपको याद रखना, ठीक है ना। यहाँ पे लोकेशन देख लेते हैं, यह है अमरकंटक प्लेटो। यहाँ से सोन इस तरफ जाता है और गंगा की ट्राइब्यूटरी बन जाता है और फिर यहाँ से नर्मदा आता है, फाइनल ड्रेन कहाँ पे करता है? अरेबियन सी के अंदर, ठीक है ना। थोड़ा क्विक रहो, फास्ट रहो यार, क्या हुआ तो आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, which river is called as lion mouth? किसको लायन माउथ कहा जाता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन आज का, ब्रह्मपुत्रा, इंडस, रवि एंड गंगा। और इसको तिब्बत में लाइन कहा जाता है, इतना मैं आपको हिंट दे देता हूँ, ठीक है ना। तो तिब्बत से कौन सी रिवर आता है हमें पता है, इसका राइट आंसर है Indus. Indus river originate from Mansarovar lake Tibet, also coin also called इसको सिंगी कबाब भी कहते हैं। सिंगी कबाब का क्या मतलब होता है? लाइन ऑफ माउथ, ये बात याद रखना। और ये तिब्बत का है मैप। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देख लेते हैं, on which river bank statue of unity is build? Statue of unity Vallabh Bhai Patel की जो स्टेच्यू, उसका उनका जो स्टेच्यू बनाया गया वो किस रिवर के बैंक पे बनाया गया? बहुत ही आसान क्वेश्चन, आप ये इसे इंडिकेट हो जाता है कि वो ईस्ट फ्लोइंग रिवर नहीं है बल्कि वो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। तो आपके पास चार ऑप्शन, आप जल्दी से आंसर बताएँ। तो राइट आंसर आ जाएगा नर्मदा, ठीक है ना, क्योंकि नर्मदा जो है वो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, बाकी जो है वो ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। इंडस को छोड़ो, या साबरमती भी ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, गोदावरी वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, और Narmada sorry Godavari east flowing river है, इंडस वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, साबरमती वेस्ट फ्लोइंग रिवर है एंड नर्मदा भी वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। और नर्मदा के बैंक पे क्या बनाया गया? सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्टेच्यू बनाया गया। देख लेते हैं थोड़ा सा, इसको कहते हैं वर्ल्ड टॉलेस्ट स्टेच्यू। इसकी अगर हम हाइट देखें तो 182 मीटर में है, और अगर हम देखें इसको तो यह है सरदार वल्लभ भाई पटेल का स्टेच्यू, ठीक है ना। ये थे हमारे first deputy prime minister and home minister of independent India, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। क्वेश्चन है which is the largest tributary in India? तो इंडिया के अंदर सभी रिवर को अगर मिला दूं तो कौन सी ट्राइब्यूटरी है जो सबसे बड़ी है? इसका राइट आंसर ऑफ कोर्स आपको पता होगा ऑप्शन सी यमुना। यमुना सबसे बड़ी ट्राइब्यूटरी है गंगा की, और ये सबसे बड़ी ट्राइब्यूटरी मानेंगे इंडिया के अंदर, ठीक है ना। Yamuna is the second largest tributary of Ganga and longest tributary of Indian originate from Yamunotri glacier. Longest tributary of Ganga Ghaghara. Sorry यहाँ पे थोड़ी सी चेंजिंग है, यहाँ पे अगर हम लॉन्गेस्ट ट्राइब्यूटरी देखें तो वो घाघरा है और सेकंड नंबर पे आ जाती है हमारे पास गंगा आ जाती है, सॉरी ये आ जाती है क्या यमुना आ जाती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, question number 14, on which river is the world biggest riverine island Majuli located? Majuli कौन सी रिवर के ऊपर लोकेट है? रिवराइन कहते हैं कि जो रिवर के बीच में सिचुएटेड हो, ऐसा आइलैंड जो रिवर के बीच में सिचुएटेड हो। आपके पास ऑप्शन है गंगा, तीस्ता, ब्रह्मपुत्रा एंड कृष्णा। तो राइट आंसर आ जाएगा ऑफकोर्स ब्रह्मपुत्रा, ठीक है ना। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, question number 15, on which of the following Hirakud multipurpose river valley project located? आपको बताना है कि हीराकुंड डैम कहाँ पे लोकेटेड है, ठीक है ना। हीराकुंड डैम कहाँ पे लोकेटेड है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा, आप खुद बता दें, अगर हम बताएँ तो ऑप्शन सी आ जाएगा, महानदी के ऊपर हीराकुंड डैम सिचुएटेड है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलें, the Brahmaputra river is and Tibet is also known as, Brahmaputra river को तिब्बत के अंदर क्या कहते हैं? मैटसेंग, सैंगपो, सन, हेलेन, ह्योन। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी सैंगपो। याद रखना ब्रह्मपुत्रा के अंदर रिवर, ब्रह्मपुत्रा को सैंगपो कहते हैं, ठीक है ना। सैंगपो का मतलब होता है प्यूरिफायर। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, question number 17, Pakal Dul hydro power project is, is, is a multipurpose project on which of the following river? ये किस रिवर के ऊपर सिचुएटेड है, ठीक है ना। तो आप जल्दी से इसका आंसर बताएँ। ऑफ कोर्स आंसर यहाँ पे दिया गया है ऑप्शन सी मरुसरदर। मरुसदर जो है ये यहाँ पे सिचुएट करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसका एक्सप्लेनेशन है पूरी, आप देख सकते हैं। The Pakal Dul dam is under construction, concrete face rock fill dam in the Marusudar river, tributary of Chenab river है, ये बात भी याद रखना है। और ये किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर आती है, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो है। और इसका जो प्राइमरी पर्पज़ है वो हाइड्रो पावर, ठीक है ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Shimsha, Hemavati and Arkavathi are tributaries of which of the following river? आपको बताना है कि ये किस रिवर की ट्राइब्यूटरीज हैं। तो ऑफकोर्स हमारे पास ऑप्शन सी आएगा, कावेरी रिवर की ये ट्राइब्यूटरीज हैं। शिमशा, अर्कावती कर्नाटका के अंदर है और हिमावती तमिलनाडु के अंदर are the tributaries of Kaveri river. ये बात याद रखना। देखो हमें तो नॉर्थ इंडियन जो भी रिवर्स हैं, जो हिमालयन रिवर है, इनकी ट्राइब्यूटरीज हमें याद रहती हैं, बट हम मिस्टेक कहाँ पे करते हैं, हम जो हमारे जो साउथ के रिवर्स हैं, जो हमारे जो मानसूनल मोस्टली होते हैं, उनकी हम जो ट्राइब्यूटरीज हैं वो याद नहीं करते और इस वजह से हम एग्जाम में ये क्वेश्चन छोड़ के आ जाते हैं। मतलब वहाँ पे हम या तो करते हैं तो गलत अटैम्प्ट हो जाता है, या तो हम छोड़ के आ जाते हैं। तो खास ख्याल रखना है साउथ के ट्राइब्यूटरीज का। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which of the following state has built famous Gandhi Sagar dam across Chambal river? तो कौन सी स्टेट ने गांधी सागर डैम बना रखी है? तो आपको जल्दी बताना है, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा मध्य प्रदेश के अंदर। Gandhi Sagar dam is one of the four major dam built on India's Chambal river, ठीक है ना। The dam is situated on Mandsaur Neemuch district of state of Madhya Pradesh, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Question number twenty, Sindhu Darshan festival is celebrated on which of the following bank of the river. आपको बताना है कि सिंधु दर्शन जो फेस्टिवल है ये किस रिवर के बैंक पे सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देख सकते हैं लोग सेलिब्रेट करते हैं, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा इंडस, ठीक है ना। इंडस के बैंक पर ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। ऑलराइट गाइस, तो अगर इसका देखें तो festival is celebrated every year on Guru Purnima on the bank of Indus river, और ये लद्दाख लेह के अंदर किया जाता है, ठीक है ना। Question number twenty one, which of the following river originate from Verinag stream and J and K. आपको बताना है कि वेरीनाग से कौन से रिवर ओरिजिनेट करता है, not exactly from Verinag but हाँ सम हाउ उसके करीब से ही ओरिजिनेट करता है, ठीक है ना। इंडस, सतलुज, झेलम एंड रवि, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी झेलम, ठीक है ना। Also known as Vitasta, Hydaspes and Vihand, ठीक है ना। किशन गंगा, लिदर, नीलम इसकी लार्जेस्ट ट्राइब्यूटरीज हैं, ठीक है ना। याद रखना किशन गंगा को ही जब पीओके में चला जाता है तो किशन वहाँ पे नीलम वैली है, वहाँ पे इसको दिया जाता है नाम नीलम का, ठीक है ना। और मीट चेनाब एट त्रिम्मू, पाकिस्तान के अंदर ये मीट करता है चेनाब को, ठीक है ना। Question number twenty two, Krishna Raj Sagar dam is built across which of the following river. इसका राइट आंसर आ जाएगा कावेरी रिवर, ठीक है ना। ऑप्शन इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। Kaveri river originate from Kaveripattinam Karnataka. The dam is joint venture of Karnataka, Tamil Nadu and Kerala, ये भी याद रखना, ठीक है ना। Question number twenty three, Lohit, Teesta and Sabar Subansiri are tributaries of which of the following river. ये बहुत ही ज़्यादा आसान रिवर है, आसान सॉरी क्या है ये क्वेश्चन है आज का। गंगा, नर्मदा, यमुना एंड ब्रह्मपुत्र, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ब्रह्मपुत्र, ठीक है ना। ये बात याद रखना, जो तीस्ता से आप यहाँ पे गड़बड़ी कर सकते हैं, तीस्ता याद रखना, ये तीस्ता जाके ज्वाइन करता है ब्रह्मपुत्र को एंड बंगाल सॉरी बांग्लादेश के अंदर, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं the river originate from Tumchu Khambhat glaciers in the Mansarovar lake Tibet called Dihang and Arunachal Pradesh, Jammu and Bangladesh, ये भी याद रखना है, ठीक है ना। Question number twenty four, which of the following river is also known as London of East. किस रिवर को लंदन ऑफ ईस्ट कहा जाता है? हुगली, तप्ती, तीस्ता एंड सोन। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा हुगली, जो कोलकाता के अंदर उसे कहते हैं लंदन ऑफ ईस्ट, ठीक है ना। और यहाँ पे एक पोर्ट भी बना है जिसका नाम है हुगली पोर्ट, वो रिवराइन पोर्ट है, काफ़ी अंदर उसको बनाया गया है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पढ़ लेते हैं। Which of the given river also known as sorrow of Bihar, किसको सॉरो ऑफ बिहार का नाम दिया गया है? Kosi, Gandak, Brahmaputra and Gomti. Sorrow of Bihar का क्या मतलब पता है? यहाँ पे इस रिवर की वजह से इतनी ज़्यादा फ्लडिंग होती है कि लोगों की एग्रीकल्चर खराब हो जाता है, लोगों की जो प्रॉपर्टी होती है वो डैमेज हो जाता है और लॉस ऑफ लाइफ हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर आ जाएगा कोसी, ठीक है ना। ओरिजिनेट कहाँ होता है? नेपाल बॉर्डर कॉल्ड है सॉरो ऑफ बंगाल। ये इंडिया और नेपाल के बॉर्डर के एग्जैक्ट वहाँ से ओरिजिनेट होता है, इसका ओरिजिन होता है और फिर इसको कहते हैं सॉरो ऑफ बंगाल भी कहते हैं, ठीक है ना। Question number 26, on which river the reservoir for Indira Gandhi canal has been built. तो इंदिरा गांधी कैनल जो है उसको कहाँ से वाटर मिलता है या उसका रिजर्वर कहाँ पे बनाया गया? रवि, बेस, सतलज, इंडस। तो राइट आंसर बिल्कुल आसान क्वेश्चन हमारे पास ये सतलज रिवर, ठीक है ना। लॉन्गेस्ट कैनल ऑफ इंडिया याद रखना, प्रीवियसली इसको कहते थे राजस्थान कैनल कहते थे, ये भी आप अच्छी तरह से याद रखना, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलें, question number 27, in the end of mountainous journey at Attock, Indus river is joined with which river in Afghanistan. तो या मैं बोल सकता हूँ कि कौन सा रिवर अटोक के साइड पे इंडस रिवर को ज्वाइन करता है, ठीक है ना। अमू दरिया, Kabul river, Helmand river, none of the above. तो इसका राइट आंसर आ जाएगा कबूल रिवर। ये इंडस को ज्वाइन करता है अटोक के करीब और ये एक किसकी ट्राइब्यूटरीज है, ये एक इंडस की ट्राइब्यूटरी है और ये आपको बताना है ये राइट बैंक ट्राइब्यूटरी है, ये भी याद रखना। हम देखें तो ये काबुल है, काबुल रिवर है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, which river is also known as river of Lahore. किसको रिवर ऑफ लाहौर का नाम दिया गया है? बड़ा इंपॉर्टेंट रिवर है और पूरी लाहौर की सिटी इसके ऊपर सिचुएट करती है। तो आपको इसका आंसर देना है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी रवि। मैंने आंसर मार्क करके रखे हर एक क्वेश्चन के ताकि आप आसानी से वहाँ पे गेस कर पाएँ। देखो इतना टाइम होता नहीं है कि बंदा इंडिविजुअली सोचे, जब एग्जाम होते हैं तो टू एक्स पे रख के चीज़ें देखी जाती हैं और ताकि आपको जल्दी रिकैप हो जाए सभी क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर 29 पे चलते हैं, ठीक है ना। The Bhakra Nangal multipurpose project is a joint venture of venture of Bhakra Nangal जो डैम है ये किसका जॉइंट वेंचर है? तो इसका जो राइट आंसर आ जाएगा पंजाब, हरियाणा एंड राजस्थान, ये आप याद रखना, ठीक है ना। सतलुज रिवर के ऊपर इसको बनाया जा रहा है, ठीक है ना। तो आगे बढ़ते हैं, हमारा लास्ट का क्वेश्चन आज का, which is the highest waterfall of India. आपको बताना है कि इंडिया का हाईएस्ट वाटरफॉल कौन सा है, ठीक है ना। हमारे पास ऑप्शन है जोग फॉल, शिव समुद्रम, होगेनकल, कंचिकल। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा मेंशन, आपको ये बताना है, इनफैक्ट इसको कमेंट सेक्शन में आप हमें बताएंगे, ठीक है ना। अगर हम इसकी लोकेशन देखें तो ये शिमोगा डिस्ट्रिक्ट में है, कर्नाटका के अंदर, और इसकी हाइट ये है, ठीक है ना। और रिवर देखें तो वराही रिवर के ऊपर है। तो आप इसको ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताएं, क्योंकि हमने लास्ट पे क्वेश्चन आपके लिए रखा है ताकि आप हमें कमेंट करके बताएं हमारा आपको कंटेंट कैसा लगता है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, हमारी वीडियो को लाइक करेंगे और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, have a nice time ahead, thank you.